मेटल्स मेटल्स अर गुड कंड़क्टर ओफ हीट एंड इलेक्टरिसिति मेटल्स होते हैं हीट और इलेक्टरिसिति पास करने के लिए एक अच्छे सुचलक माने जाते हैं 2nd point, metals are malleable, malleable करते हैं, that is they can be beaten into seats, metal को हम pit pit करें, seats गृप में convert कर सकते हैं 3rd point, metals are ductile, ductile करते हैं, that is they can be drawn into wires, हम metal को एक वायर गृप में convert कर सकते हैं 4th point, metals are sonorous, sonorous करते हैं, हम metal में किसी चीज़ को hit करते हैं तो उसमें कवाज उत्पन होती है 5th point, metals have high density, metal का जो घनत्त होता है, बहुत ही ज़्यादा होता है, यह थी metal के properties अब दखते हैं non-metals, non-metals are bad conductor of heat and electricity, non-metals अच्छे नहीं होते हैं heat to electricity के लिए 2nd point, non-metals are not milliable, non-metals milliable नहीं होते हैं, उनको हम seed group में convert नहीं कर सकते हैं 3rd point, non-metals are non-ductile, non-metals को हम एक wire group में convert नहीं कर सकते हैं 4th point, non-metals are not sonorous, non-metals में हम अच्छी दरह से भाज नहीं सुन सकते हैं फिप पंट नॉन मेटल से लो डेंस्टी नॉन मेटल का जो घनत्य होता है बहुत ही काम होता है यह थी नॉन मेटल की प्रोपर्टीज थी नॉन मेटल झादी नॉन मेटल की ऑ्रोपर्टीज रीक बीड़ता है यह थी नॉन मेटल का अध्या यॉन